नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में मैं जिक्र करने वाला हूं types of ports के बारे में। पोर्ट क्या होता है? तो किसी भी कंप्यूटर का वह पॉइंट जहां से किसी भी डिवाइस को हम लोग प्लग इन करते हैं। अब Ports इंटरनल भी होता है और एक्सटर्नल भी होता है। ये इंटरनल एक्सटर्नल क्या है वो आप समझ लीजिए। बहुत सारे ऐसे Ports होते हैं जो सिस्टम के बाहर लगे होते हैं, जिसमें हम लोग जैसे पेन ड्राइव का इस्तेमाल करना, ठीक है, ऑडियो जैक का इस्तेमाल करना, तो ये सब एक्सटर्नल हो गए। इंटरनल जहाँ पे हार्ड डिस्क वगैरह लगा है, रैम वगैरह लगा है, वो सब हमारा इंटरनल पोर्ट हो गया। तो ये Ports को मुख्यतः हम लोग दो भाग में बांट सकते हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल। बात समझ में आ गया होगा। पोर्ट है क्या? पोर्ट कंप्यूटर का वह पॉइंट है जहां पे किसी भी डिवाइस या सिस, कोई भी डिवाइस या किसी भी इक्विपमेंट को हम लोग प्लग इन करते हैं। ये एक शब्द याद रखिएगा। अब यहां से एक टर्म आता है जो एग्जाम में पूछा जाता है कि सर ये प्लग क्या होता है? तो मोस्टली एक्सटर्नल पोर्ट में हमारा पेरिफेरल डिवाइस है जो प्लग किया जाता है। अब सवाल ये आता है सर ये पेरिफेरल डिवाइस क्या है? तो दोस्तों याद रखिएगा कि दुनिया का कोई भी डिवाइस जो सिस्टम में अलग से लगाया जाए यानी एक्सटर्नली प्लग किया जाए, उसे हम लोग पेरिफेरल डिवाइस कहते हैं। जैसे कि प्रिंटर पेरिफेरल डिवाइस है, जैसे कि स्कैनर पेरिफेरल डिवाइस है, जैसे कि हमारा पेन ड्राइव वो भी पेरिफेरल है, एक्सटर्नल हार्ड डिस्क वो भी हमारा पेरिफेरल डिवाइस है। यानी वो डिवाइस जो सिस्टम में अलग से लगाया जाए उसे हम लोग पेरिफेरल डिवाइस कहते हैं, और वो डिवाइस जिस पॉइंट पे लगाया जाता है, जिस सेक्टर में लगाया जाता है, उसे ही Ports कहते हैं। तो ऐसे मल्टीपल Ports हैं जो आपको सिस्टम में दिखते होंगे, तो उन्हीं के बारे में आज हम चर्चा करेंगे about the all ports of computer. तो चलिए बात करते हैं दोस्तों। ये आप देख सकते हैं कुछ Ports है जो आपने देखा भी होगा, VGA port, mini port, HDMI port, optical port, audio, optical audio port, DVI, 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 DVI D, ऐसे मल्टीपल Ports हैं जो आपको सिस्टम में देखने को मिलते होंगे। तो इन्हीं पर सब जिक्र करेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले जो हम बात करते हैं वो सीरियल Ports पे बात करते हैं। मैं यहाँ पे इसलिए ये बात कर रहा हूँ क्योंकि एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें भी यहाँ पे जिक्र करेंगे। सीरियल पोर्ट जिसको एक कॉम पोर्ट भी कहते हैं, कम्युनिकेशन पोर्ट भी कहा जाता है इसे। कॉम का मतलब कम्युनिकेशन हुआ। तो एक सीरियल पोर्ट होता है बेसिकली जो मॉडेम वगैरह में इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। ये पूछा भी जाता है कि मॉडेम में क्या है, तो आप याद रखिए ओल्ड मॉडेम, ओल्ड मॉडेम, ठीक है, वो इंपॉर्टेंट है। सीरियल पोर्ट इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें डेटा ट्रांसफॉर्मेशन जो होता है वो बिट बाय बिट होता है, ठीक है, वन बाय वन होता है, सीरियल वाई होता है, इसीलिए इसे सीरियल पोर्ट कहा जाता है। दोस्तों ये पॉइंट याद रखिएगा। Serial port basically old modem में इस्तेमाल किया जाता था। बेसिकली दो तरह का आप देख सकते हैं यहाँ पे, इसको हम लोग डी बी नाइन कहते हैं। ये डी बी नाइन क्योंकि नाइन पिन है और ये डी बी ट्वेंटी फाइव है, ठीक है, डी बी ट्वेंटी फाइव क्योंकि इसमें पच्चीस पिन है, तो अलग अलग है। आ, सिर्फ मॉडेम में नहीं और भी बहुत सारे आपने देखा होगा इस टाइप का पोर्ट जो सिस्टम में इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो मुख्यतः सीरियल पोर्ट का खासियत क्या है, जो डेटा को बिट बाय बिट ट्रांसफर करता है। हाँ, दूसरा पॉइंट याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा गया था कि आर एस टू थर्टी थ्री क्या होता है, R S two thirty three क्या होता है, तो एक स्टैंडर्ड है दोस्तों, ठीक है। आप रिकमेंडेड स्टैंडर्ड टू थर्टी थ्री यानी कहने का मतलब है कोई भी सिस्टम एक तरह से ये प्रोटोकॉल है। प्रोटोकॉल कहने का मतलब ये होता है कोई भी डिवाइस बनेगा, कोई भी हार्डवेयर बने या कोई भी सॉफ्टवेयर बने, कुछ भी बनेगा तो कहीं ना कुछ मानक होगा कि भाई आपको इसी मानक पे काम करना है। उदाहरण के तौर पे अगर मैं बता दूं, अगर आपके पास आ, मोबाइल चार्जर सबके पास होता है, सबने देखा होगा। अगर मोबाइल चार्जर में अगर मैं पावर सॉकेट की बात करता हूं तो उसमें दो पिन होते हैं, ठीक है, दो, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। अब किसी कंपनी ने बोला कि सर मैं ना छः बना दूंगा, ठीक है, किसी कंपनी ने बोला कि मैं ना पांच बना दूंगा, तो अपने से कोई नहीं बना सकता ना, इसीलिए इसका एक मानक सेट किया जाता है जिसको रिकमेंडेड स्टैंडर्ड यहाँ पे हम नाम दिया गया है। उसके अलावा एक और संस्था का नाम सुना होगा I triple E, जिसके बारे में हम आगे जिक्र करेंगे कभी अगर उस पर मैंने सेशन लिया तो। तो एक स्टैंडर्ड सेट किया था कि नहीं भाई ये डिवाइस बनाना है तो आपको इसी स्टैंडर्ड पे बनाना है, ठीक है। तो उसी तरह है ये क्या है, एक स्टैंडर्ड है R S two thirty three, sorry two thirty three, जिस पे आपका सीरियल पोर्ट काम करता है, बेसिकली मॉडेम में इस्तेमाल किया जाता है और याद रखिएगा डेटा इसमें सीरियली ट्रांसफर किया जाता है, ठीक है। I hope so serial port के बारे में आपको जानकारी मिल गई होगी। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट पे। दूसरा हमारा पैरेलल पोर्ट जो आप देखना देखे होंगे, मुख्यतः जो पैरेलल पोर्ट का इस्तेमाल होता है इसमें डेटा बिट बाय बिट ना जाके रेगुलर डेटा जाएगा, यानी कि सिमिलरली बहुत सारे डेटा का ट्रांसफॉर्मेशन इसमें होता है दोस्तों। तो पैरेलल पोर्ट मुख्यतः याद रखिएगा कहाँ इस्तेमाल होता है, तो ये स्कैनर और प्रिंटर ये वाला चीज़ आपने देखा होगा। अब तो यूएसबी ही हो गया है, मोस्टली मोस्टली यूएसबी ही हर जगह इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन जब यूएसबी प्रिंटर नहीं था, जब यूएसबी स्कैनर नहीं था, उस ज़माने में हमारा सीरियल पोर्ट का इस्तेमाल किया जाता था प्रिंटर और स्कैनर को कनेक्ट करने के लिए सिस्टम से। तो ये है हमारा पैरेलल पोर्ट। मुख्यतः इसका खासियत यह क्या है, ये डेटा ट्रांसफर थोड़ा फास्ट करेगा कंपेयर टू सीरियल। क्यों करेगा? क्योंकि ये one by one data data को ट्रांसफर नहीं करता है, ये पैरेलली बल्क ऑफ डेटा को ट्रांसफर वहां पर करता है। आप देख सकते हैं उसमें क्या था, इससे पहले डेटा कुछ ऐसे ऐसे जा रहा था और इसमें ये पैरेलली डेटा ट्रांसफर होता है। तो ये खासियत थी पैरेलल पोर्ट के बारे में जो इस्तेमाल किया जाता है प्रिंटर और स्कैनर में। दो पॉइंट हो गया दोस्तों। तीसरे पॉइंट पे हम चर्चा करते हैं यूएसबी, जो सबको मालूम है, यूनिवर्सल सीरियल पोर्ट। आज के ज़माने में हम लोग सीरियल नाम है, इसीलिए ये हमारा सीरियल जो पोर्ट अभी बात कर रहे थे उस कैटेगरी में भी यूएसबी को रखा जाता है, ठीक है। ये कभी-कभी अगर कॉन्ट्राडिक्टिव वाला पार्ट है तो आप इसको क्लियर कर लीजिए, नाम से ये कि सीरियल बस, ठीक है। तो यूनिवर्सल सीरियल बस इसका नाम है। तो चूंकि सीरियली इसमें भी डेटा ट्रांसफर हो रहा है, इसलिए कहीं-कहीं आपने ये भी पढ़ा होगा कि ये भी आपका सीरियल पोर्ट की कैटेगरी में आता है, यानी मॉडेम के साथ यूएसबी वाला भी कैटेगरी वहां पे आ जाता है। लेकिन इसको अलग से हम पढ़ रहे हैं, इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे टाइप्स आने लगे हैं, वो हमको जानना यहाँ पे ज़रूरी है। तो यूएसबी पोर्ट क्या है? यूनिवर्सल सीरियल पोर्ट आपके मोबाइल्स, लैपटॉप वगैरह में इस्तेमाल होता है। बेसिकली जो ए टाइप जो होता है उसमें चार पिन लगे होते हैं, आप चेक कर लेना, चार पिन यहाँ पे लगे होते हैं पेन ड्राइव वगैरह में जाके। और सी टाइप में मैक्सली चौबीस पिन होता है। हम लोग चार्जर कहते हैं ना, सी टाइप चार्जर, हम लोग ये ढूंढ रहे हैं सी टाइप चार्जर कहाँ है सर, तो सी टाइप जो है वो भी हमारा यूएसबी है, यूनिवर्सल सीरियल बस। बस का मतलब यहाँ पे कहीं भी अगर कंप्यूटर में बस शब्द का इस्तेमाल हो तो वायर को कहा जाता है बसेस, ये याद रखिएगा। तो दोस्तों यूनिवर्सल सीरियल बस है, मुख्यतः type A type B C की बात करते हैं। यहाँ पे टाइप ए में चार पिन, टाइप सी में हमारा चौबीस पिन, ये तो हो गया। इसके अलावा भी इसका आपने देखा होगा कि टाइप ए में भी हमारा क्या होता है, थ्री पॉइंट, पहले तो मान लो 1.0 आया, फिर 2.0, फिर 3.0, अभी जो लेटेस्ट हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं 3.1, 3.2, ये स्टैंडर्ड है। आपने देखा होगा यूएसबी पोर्ट में ऐसे स्टैंडर्ड लिखे हो तो USB port A 3.0, USB 3.1, USB 3.2 ऐसा लिखा होता है। तो ये जो भी दिया गया है इसका कहने का शाब्दिक मतलब बस इतना ही है कि ये जैसे ही ये बढ़ रहा है मानक, इसकी ट्रांसफर रेट जो होगी वो हाई होगी। उदाहरण के तौर पे 3.2 का जो ट्रांसफर रेट होगा वो 3.1 से ज़्यादा होगा, 3.1 का जो ट्रांसफर रेट होगा वो 3.0 से ज़्यादा होगा। तो ये एक ही जनरल सा इथिक्स है। ये कहीं भी अगर वर्जन वगैरह बदलते हैं तो कहीं ना कहीं उसकी फैसिलिटी, यानी जिस चीज़ के लिए वो बनाया गया है उसमें वो बढ़ोतरी आती है। तो आप यही नोटिस करना कि आज के ज़माने में जो आ रहे यूएसबी पोर्ट उसमें डेटा ट्रांसफर फास्ट होता था। ये अगर पाँच साल सात साल पहले वाला जो यूएसबी पोर्ट आता था उसमें डेटा ट्रांसफर स्लो होता था। तो सिंपल सा एक जनरल सा यहाँ पे एक जनरल बातें हम समझ सकते हैं कि अगर यूएसबी का स्टैंडर्ड बढ़ रहा है तो दैट मीन्स उसका क्या है, डेटा ट्रांसफर रेट भी बढ़ेगा। तो 3.3 में आजकल जीबीपीएस में भी डेटा ट्रांसफर हो रहा है, तो ये जो लेटेस्ट है वो जीबीपीएस में भी डेटा हमारा ट्रांसफर करता है। तो ये हो गया यूएसबी के बारे में। यूएसबी एक पोर्ट है, इतने तरह का पिन का इस्तेमाल होता है और मानक का मतलब होता है डेटा ट्रांसफर उसमें हाई होता है। ये पिन मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि किसी एग्जाम में ये पूछा गया था कि पर्टिकुलर इस पोर्ट में कितने पिन होते हैं, इसलिए मैं ये जानकारी आपको यहाँ पे दे रहा हूं दोस्तों। अब मैं नेक्स्ट बात करता हूँ यूएसबी के बारे में, समझ में आ गया, दो तरह का पोर्ट यहाँ पे जिक्र किए हैं और बाकी इसके भी सब टाइप 1.0, 2.0, 3.0 की मैं बात कर रहा था। तो आई होप सो यूएसबी वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। तीसरा अगला पोर्ट जो है वो है PS2 port. PS2 port क्या होता है दोस्तों, तो याद रखिएगा ओल्ड माउस और कीबोर्ड, जो पुराने जमाने में जो माउस और कीबोर्ड आता था, अब तो चलो यूएसबी, आजकल तो वायरलेस भी, वायरलेस ही हम लोग मोस्टली इस्तेमाल कर रहे हैं कीबोर्ड और माउस, लेकिन इस जब वायरलेस से पहले यूएसबी पोर्ट कीबोर्ड माउस था और उससे भी पहले PS2 port था। तो ये याद रखिएगा माउस और कीबोर्ड में इसका इस्तेमाल होता था दोस्तों। तो ओल्ड माउस और कीबोर्ड में किसका इस्तेमाल होता था मित्रों, तो वो याद रखिएगा PS2 port में, ठीक है। कितने पिन होते हैं तो देखो नंबर ऑफ पिन ही मैंने दिखा दिया, छह पिन होते हैं। अब ये पिन क्यों डिवाइड किया गया, क्योंकि सिंपल सा बात है भाई, वो हर पिन का अलग अलग काम है, कोई पावर ट्रांसफर करेगा, कोई डेटा ट्रांसफर करेगा, कोई सिग्नल ट्रांसफर करेगा, तो हर पिन का अलग अलग रोल है। आगे कुछ पोर्ट्स के बारे में बताएंगे तो ये बेसिकली पिन्स का कॉन्सेप्ट जो है वो आपको समझ में आ जाएगा। तो मुख्यतः आपको याद ये रखना है दोस्तों, PS2 port जो ओल्ड माउस एंड कीबोर्ड में इस्तेमाल होता था वो हमारा छह पिन का होता है। ये आप यहाँ पे मैंने पिन भी आपको काउंट करके दिखा दिया है। नेक्स्ट पॉइंट आते हैं वीजीए पोर्ट, ठीक है। ये सबने, हाँ यही एग्जाम में आया था कि वीजीए पोर्ट में कितने पिन होते हैं, ये एग्जाम में आया हुआ सवाल है, ठीक है। तो टोटल कितने पिन है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, टोटल पंद्रह पिन है, ठीक है। तो ये एग्जाम में पूछा गया था वीजीए का फुल। वीजीए क्या है, तो सिंपल सा बात है कि आपने देखा होगा इसका, जब हम लोग सीपीयू से मॉनिटर को कनेक्ट करते हैं, मॉनिटर का जब कनेक्टिविटी होता है सीपीयू से, वो सिस्टम यूनिट से, तब ये वाला पोर्ट आपको दिखा होगा। तो बेसिकली नाम से ही क्लियर है कि ये वीडियो आउटपुट के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है, यानी मॉनिटर का कनेक्टिविटी जो होता है उसमें हम लोग वीजीए पोर्ट का उपयोग करते हैं। वीजीए का मतलब क्या है ये भी कहीं साइड में लिख लीजिएगा, video graphics array, video graphics array, ठीक है। तो ये वीजीए पोर्ट है, basically audio out sorry video output के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है और इसमें नंबर ऑफ पिन है वो पंद्रह है जो किसी एग्जाम में पूछे गए थे, ये याद रखिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं, अगला है HDMI port. HDMI port normally अभी के समय में सबसे ज़्यादा आप लोग उपयोग कर रहे हैं एचडीएमआई पोर्ट के बारे में। Full form high definition multimedia interface. Multimedia शब्द का इस्तेमाल कर दिया, दैट मीन्स क्या है, मल्टीमीडिया कंटेंट जाएंगे, यानी कि ऑडियो प्लस वीडियो प्लस सब जाएगा, ठीक है। तो मल्टीमीडिया ये कंटेंट ट्रांसफर करता है, यानी कि यही एक सिंगल पोर्ट है जो आप एक सिस्टम में कनेक्ट करते हो और आपको ऑडियो वीडियो दोनों का आउटपुट मिल जाता है। मुख्यतः तीन तरह का आप लोग देखते होंगे जो आपका एचडीएमआई पोर्ट होता है। एक स्टैंडर्ड एचडीएमआई नॉर्मली हर जगह प्रोजेक्टर वगैरह में इस्तेमाल किया जाता है। आपने मिनी एचडीएमआई छोटे छोटे कैमराज वगैरह में देखते होंगे, और फिर माइक्रो एचडीएमआई। ये तीनों एचडीएमआई जो आपने देखा होगा, जो स्टैंड कोई भी अगर स्टैंडर्ड एचडीएमआई पोर्ट है तो ये तीन तरह का हम लोग वहाँ पे एचडीएमआई पोर्ट इस्तेमाल करते हैं। स्टैंडर्ड एचडीएमआई जो नॉर्मली है आम जनता पे, तीसरा मिनी, ठीक है, फिर हमारा माइक्रो। ये तीन तरह का पोर्ट है एचडीएमआई का जो मार्केट में है और हम लोग उपयोग करते हैं, ठीक है। नंबर ऑफ स्टैंडर्ड पिन जो है वो 19 पिन इसमें होता है, याद रखिएगा 19 पिन पे काम करता है एचडीएमआई, ठीक है। तो एचडीएमआई क्या है, ऑडियो वीडियो दोनों ट्रांसफॉर्मेशन ट्रांसफर करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है एचडीएमआई। इसी तरह एक और एक मैं यहाँ पे फिगर नहीं है लेकिन अचानक मेरे दिमाग में आया, मैं आपको बता देता हूँ। एक होता था एम I D I, ठीक है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट डिजिटल इंटरफेस, कहीं साइड में लिख लेना full form, musical instrument digital interface, musical instrument digital interface. ये भी एक तरह का पोर्ट है, फिगर नहीं है मेरे पास आ, लेकिन आप देख सकते हैं इसको जाके। तो M M I D I port क्या था, सिर्फ ऑडियो के लिए इस्तेमाल में लाया जाता था, याद रखिएगा, सिर्फ ऑडियो सिग्नल ट्रांसफर करने के लिए एम I D I का इस्तेमाल किया जाता था। इसी को एक्सटेंड हुआ तो आया एच डी एम आई और ऑडियो प्लस वीडियो दोनों का इस्तेमाल इसमें किया जाता था। तो ये एच डी एम आई और M I M I D I क्या है, तो ये भी एक तरह का पोर्ट है जो हमारे सिस्टम में इस्तेमाल में किया जाता है डेटा ट्रांसफर करने के लिए। I hope ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे समझ में आ रही होगी। अगर और भी तरह का डाउट होगा तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आपके डाउट्स पे भी काम वहाँ पे करूँगा, ठीक है। आगे बात करते हैं दोस्तों आर जे फोर्टी फाइव और एक होता है आर जे इलेवन। थोड़ा सा मैं यहाँ पे दिखा दूँ आपको, बेसिकली दोनों को मैंने कंपैरिजन किया है, ठीक है, तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आर जे फोर्टी फाइव बेसिकली जो हम लोग कहते हैं ना लैन वाला, लैन कनेक्टर जो होता है वो आर जे फोर्टी फाइव होता है। इसको लैन कनेक्टर भी कहेंगे, इथरनेट कनेक्टर भी कहेंगे, ठीक है, कुछ भी हम लोग कह सकते हैं। आर जे का फुल फॉर्म होता है रेडियो जैक, ठीक है, रेडियो जैक।
R J forty five basically LAN में इस्तेमाल किया जाता है और आर जे इलेवन जो होता है, आपने देखा होगा टेलीफोन वाला कनेक्शन, ठीक है, जो पीएनटी कनेक्शन आता था पहले के ज़माने में, जिनकी यहाँ भी पीएनटी मोबाइल सॉरी मोबाइल बोल रहा हूँ, जिनके यहाँ पीएनटी कनेक्शन होगा, वो वायर वाला टेलीफोन वाला टेलीफोन का कनेक्शन होगा, उनके यहाँ जो बीएसएनएल से जो वायर आई है, किसी भी कंपनी का आपने सर्विसेज लिया है तो वो आपका आर जे इलेवन ही इस्तेमाल किया गया होगा। नंबर ऑफ पिन देख लीजिए, नंबर ऑफ पिन इसमें आठ है, इसमें नंबर ऑफ पिन छः होता है। याद रखें आर जे का फुल फॉर्म, आर जे का इस्तेमाल कहाँ होता है, ये दो चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पे याद रखना चाहिए, ठीक है। आई होप सो समझ, आर जे का मतलब रेडियो जैक, दोनों का इस्तेमाल देख सकते हो। ये आर जे फोर्टी फाइव मैंने थोड़ा सा बड़े रूप में दिखा दिया था, पिन काउंट कर लीजिएगा, ठीक है। हाँ, अगला जो पोर्ट है दोस्तों वो पोर्ट है हार्ड डिस्क का पोर्ट है। ये क्या है? Hard disk. हार्ड डिस्क के बारे में आपको मैंने पहले भी सेशन से बताए थे, मैंने वीडियो इस पर बनाया, मैं बार बार ये कह रहा हूँ मित्रों कि यार इससे पहले मैंने पूरा प्लेलिस्ट कंप्लीट कर रहा हूं कंसर्न एग्जाम के रिगार्डिंग, तो पूरा प्लेलिस्ट पे जरूर फोकस कीजिएगा। आप जाइएगा उस प्लेलिस्ट में, हर वीडियो को मैं सीरियली लेके आ रहा हूं, बहुत सिस्टमेटिकल वे से लेके बढ़ रहा हूं उसको, तो हर वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। हर में बहुत इंफॉर्मेशन है और हर अगला वीडियो में पिछला इंफॉर्मेशन का कुछ ना कुछ लेना होता है, इस मतलब कहीं कहीं प्रीवियस चीज़ों का कुछ वहाँ पर इंटरकनेक्शन होता है, इसलिए मैं कहता हूँ कि हर वीडियो को ज़रूर देखिएगा, ठीक है। आपको फ़ायदा होगा, चीज़ों को लिंकअप करने में आपको और वहाँ पे आसान होगा, समझने में ये चीज़ें और आसान हो जाएगी। तो चलिए यहाँ पे बात करते हैं कि इस पे, तो ये सारे पोर्ट्स जो है हार्ड डिस्क के पोर्ट हैं, साटा पाटा, ठीक है, तो एस सी एस आई और सॉलिड स्टेट ड्राइव, ये चार हैं जो बेसिकली हार्ड डिस्क के पोर्ट होते हैं। आपने देखा होगा हार्ड डिस्क से कनेक्टेड होता है ये साटा और पाटा। साटा पाटा दोनों की अगर मैं बात करता हूँ तो मुख्यतः इसमें दो तरह के आपको वायर देखा होगा, एक होता है पावर केबल और एक होता है डेटा ट्रांसफर केबल। तो दो तरह का कनेक्टिविटी का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोनों में फर्क क्या है वो समझते हैं। नाम सही जा रहे हैं भाई, ये सीरियल एडवांस है, यानी कहीं ना कहीं सीरियल से पैरेलल होगा वो ज़्यादा फास्ट होगा। ये जनरल सा एथिक्स है ना कि अगर सीरियल कम्युनिकेशन कहीं भी हो रहा है और पैरेलल हो रहा है तो पैरेलल ज़्यादा फास्ट होगा कंपैरिजन टू सीरियल। तो वही वाला लॉजिक है, सीरियल यहाँ पे ज़्यादा स्लो है कंपेयर टू पैरेलल, ठीक है। इससे एडवांस आया S C S I, small computer system interface, और अभी जो हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं सॉलिड स्टेट ड्राइव, ये भी एक पोर्ट है जो अभी रिसेंटली मैंने एस एस डी के बारे में बताया था, जब वहाँ पे हम मैग्नेटिक डिस्क या सेकेंडरी मेमोरी का वीडियो जब बनाए थे, एक बार जरूर देख लीजिएगा, एस एस डी के बारे में उसमें विस्तार से बताएं, ठीक है। तो ये चार तरह का पोर्ट है जो मेनली हार्ड डिस्क में इस्तेमाल किया जाता है। आप देख सकते हो, ये मैंने फोटो बताया, ये साटा और ये पाटा का Ports हो गया, और साथ ही साथ ये है, ये मेरा एस सी एस आई वाला पोर्ट है, एस सी एस आई वाला पोर्ट, ऐसे जाके यहाँ पे ये कनेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये एस सी एस आई वाला पोर्ट है और सॉलिड स्टेट पोर्ट है जो मुख्यतः कहाँ इस्तेमाल में लाया जाता है, तो हार्ड डिस्क में। सवाल ऐसे बनते हैं, इसके फुल फॉर्म तो चलो नॉर्मल सी चीज़ें हैं, इस्तेमाल में कहाँ लाया जाता है, किसका कौन सा फास्ट है कौन सा स्लो है, ये सब सारा, सारे सवाल हैं जो हार्ड डिस्क वाले पोर्ट से बनते हैं। तो जाहिर से नाम से ही क्लियर है कि आपका आ, पैरेलल ज़्यादा फास्ट होगा कंपेयर टू सीरियल, और इससे भी ज़्यादा फास्ट होगा एस सी एस आई. तो बस ये पोर्ट बढ़ा, पोर्ट बढ़ा तो हार्ड डिस्क और सिंक्रोनाइज हुआ, सिंक्रोनाइज चीज़ें जब हुई तो क्या हुआ, डेटा ट्रांसफ़र रेट है वो वहाँ पे बढ़ता गया। यही इसका एक सामंजस्य है, एक कंक्लूजन यही है कि जितनी भी टेक्नोलॉजीज बढ़ती है या कितनी भी अपग्रेड किया जाता है या वर्जन्स बढ़ाया जाता है तो कहीं ना कहीं उसकी फैसिलिटी जिस चीज़ के लिए वो बनाया गया है उसमें बढ़ोतरी होती है, किसी भी सेक्टर में, किसी भी सेगमेंट में अगर हम लोग बात करते हैं तो। मैं उम्मीद कर रहा हूँ ये चीज़ें आपको कोरिलेट कर पा रहे होंगे, यानी ये सारा है क्या, तो ये सारा हार्ड डिस्क का पोर्ट है। नेक्स्ट पोर्ट बात करते हैं आरसीए कनेक्टर। आरसीए कनेक्टर जो है ये नॉर्मली हर जगह आपने देखा होगा, ये आरसीए कनेक्टर है। तीन येलो व्हाइट एंड रेड ऐसा कनेक्टर आपने आरसीए, चूंकि इसकी कंपनी का नाम, जिस कंपनी से ये बनाया था यानी लॉन्च जिसने किया था उसी का नाम है रेडियो कॉर्पोरेट ऑफ अमेरिका, इस कंपनी का नाम है जिसने ये कनेक्टर को बनाया था। इसके अलावा बेसिकली येलो वाला जो होता है वो वीडियो के लिए होता है और ये दोनों जो है वो ऑडियो के लिए, ये वी के लिए है तो ये हमारा ए के लिए, ठीक है, ये याद रखिएगा। तो ये इस्तेमाल में लाया था। इसके अलावा और भी अलग अलग पोर्ट्स इस तरह का और भी आपने समय छः सात होता है, ठीक है, बहुत जगह जैसे कि जहाँ पे ऑडियो मिक्सिंग वगैरह का काम होता है तो वहाँ और ज़्यादा सपोर्ट होता है। तो हर ये कनेक्टर का ना यूजेस बदल, बदल जाते हैं, यानी कि किसी में देखना किसी ग्रे वगैरह भी होता है तो ग्रे वगैरह रहता है तो कहीं ना कहीं उसको वीडियो क्वालिटी और अच्छी होती है। खैर ये चीज़ अब आउटडेटेड हो गया, अब ये रिप्लेस, अब सब जगह एच डी एम आई से काम हमारा चल रहा है, ठीक है। अब ये धीरे धीरे चीज़ें आउटडेटेड, लेकिन जानना आपको ज़रूरी है क्योंकि आपके एग्जामिनेशन में ऐसे सवाल बनते हैं। चलिए तो दोस्तों ये मैंने ऑलमोस्ट हर तरह का जो कनेक्टर है वो मैंने आपसे डिस्कस कर दिया। और कुछ इंटरनल कनेक्टर थे जो मैंने ऑलरेडी रैम रोम में डिस्कस किया था, एक बार जाकर उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, आपको वहाँ पे चीज़ें मिल जाएगी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा चीज़ें। तो ये एक आपका पूरा एक कंक्लूजन है टाइप्स ऑफ पोर्ट्स जितने कंप्यूटर में होते हैं वो मैंने आपको यहाँ पे जिक्र कर दिया। मैं उम्मीद करता हूँ कि सारा पोर्ट्स का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। पोर्ट क्या है? ऐसा पॉइंट जहां पे डिवाइस को कनेक्ट करते हैं। किस डिवाइस के? तो पेरिफेरल डिवाइस को। पेरिफेरल डिवाइस क्या होता है? वो डिवाइस जो एक्सटर्नली सिस्टम में प्लग होता है, ठीक है। तो ये ऐसा आज के वीडियो का ये सारांश था, यानी टाइप्स ऑफ पोर्ट्स के बारे में। मैं उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपके लिए खास रहा होगा, आपने इनसे बहुत चीज़ें सीखी होंगी और इसका आप यूटिलाइज कर पाओगे अपने एग्जामिनेशन में और निजी ज़िंदगी में, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ अच्छे इन्फॉर्मेशन के साथ। और जाते जाते मैं इतना ज़रूर कहूँगा दोस्तों, अगर हमसे कुछ और एक्सपेक्टेशन आपको है कि सर आप इस सेशन से वीडियो बनाएं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हर बच्चा मुझे कमेंट ज़रूर एक लाइन तो लिखना है, आपकी क्या क्या डिज़ायर है कि सर मुझे ये चाहता है, आप किस एग्जाम के प्रिपरेशन करते हो, आप किस एग्जाम से एसोसिएट हो, ये भी मुझे कमेंट में दीजिएगा, तो मुझे एक आइडिया मिल जाएगा मुझे किस टाइप के सेशंस यहाँ पे आपके लिए ला के देना है, ठीक है। तो हर वीडियो, हर वीडियो पे आप अपना कमेंट डालो, अपना रिव्यू डालो, अपना एग्जाम डालो कि किस एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो, और अपना एक्सपेक्टेशन मुझसे ज़रूर शेयर करो, ठीक है। तो अभी के लिए इतना है, फिर मिलता है अगले वीडियो में कुछ नए चीज़ों के साथ। तब तक के लिए good luck, good bye and take care दोस्तों।